अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I welcome you all C Latif's academy. जैसे कि आप सभी जानते हैं, हमारे इंडियन पॉलिटी के सारे टॉपिक्स जो है कवर हो चुके हैं, लेकिन आई थॉट कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं, Fundamental Duties जो है वो हम भूल गए थे। ऑल्दो हमने क्वेश्चंस उस पर किए थे, लेकिन उसका कुछ बोल रहे थे कि उसका लेक्चर ले आओ, तो ठीक है, एक ही लेक्चर में आपका पूरा का पूरा Fundamental Duties आपको कंप्लीट हो जाएगा। इसमें बहुत ज़्यादा कुछ आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो याद रखने के लायक है, वही मैं आपके लिए यहाँ पर लाया हूँ। इस बोर्ड में अभी जो आपको दिख रहा है, सिर्फ और सिर्फ आपको इतना ही Fundamental Duties में याद रखना है, ठीक है। और बीच में मैं आपको कुछ और भी याद रखने को बोलूँगा। So starting with the first thing, देखिए इसको हम सबसे पहले देखेंगे कॉन्स्टिट्यूशन में, तो ये है कहाँ? आर्टिकल 51 ए में है। कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 51 ए जो है वो डील करता है Fundamental Duties के साथ। मैं जो यहाँ पर मैंने जो लिखा हुआ है बिल्कुल ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड है, जो मैं बोलूँगा उसमें से देखना कि ऑब्जेक्टिव कैसे बनेगा, सिंपल वन लाइनर है, ठीक है। इसी तरीके से याद रखो article 51 A deals with the constitu-, sorry Fundamental Duties, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर हम बोलेंगे कि अगर ये 51 आर्टिकल 51 ए में है, तो भैया हमें बताइए कि ये कौन से पार्ट ऑफ Indian Constitution में है, तो वो भी आपको याद रखना है part four of part four A, ठीक है। Part four A of Indian Constitution जो है उसमें आर्टिकल 51 ए मेंशन किया गया है। और आर्टिकल 51 ए किसके साथ डील करता है? बिल्कुल Fundamental Duties के साथ। अब ये Fundamental Duties क्या होती है सर जी? देखिए Fundamental Duties क्या होती है, ये आपकी कुछ मॉरल ड्यूटीज़ होती है, कुछ सिविक ड्यूटीज़ होती है। अब फॉर एग्जांपल मैं, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बात करता है फंडामेंटल राइट्स के साथ, यानी कॉन्स्टिट्यूशन आपको गारंटी देता है कि आपको ये ये राइट्स मिल रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन आपको ये राइट्स दे रहा है। साथ में कॉन्स्टिट्यूशन आपको कुछ ड्यूटीज़ भी दे रहा है जो कि पहले नहीं थी। वो कब आई थी? वो फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 76 में, 1976 में आई थी। कॉन्स्टिट्यूशन ये बताता है कुछ ड्यूटीज़ आपको निभानी पड़ेगी और वो ड्यूटीज़ जो है हमारी लिस्ट में गिवन है। तो अब जब हम बात करेंगे कि इसको हमने इंट्रोड्यूस कब किया था, देखिए स्वर्ण सिंह कमेटी के द्वारा ये रिकमेंडेशन, ये ऑब्जेक्टिव आ सकता है और बहुत बार आया भी है कि Fundamental Duties जो है उसको हमने किसके रिकमेंडेशंस पर, यानी कि रिकमेंडेशंस कौन सी कमेटी की थी कि हमने Fundamental Duties को इसमें इंट्रोड्यूस किया था। तो ध्यान रखें मेरे दोस्तों, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी ने इसको रिकमेंड किया था और कांग्रेस गवर्नमेंट ने इसको एक्सेप्ट किया और फिर Fundamental Duties को हमने इंट्रोड्यूस किया कहाँ पे? कॉन्स्टिट्यूशन के part 51 A, sorry, article 51 A and part 4 A में।
ओके, याद रहा किसने? स्वर्ण सिंह कमेटी ने ये रिकमेंडेशन दी थी। और कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में ये इंट्रोड्यूस हुआ था? Forty second constitutional amendment act 1976। ये अमेंडमेंट जो है इतना बड़ा था, इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। बहुत सारे प्रोविजंस इसमें ऐड किए गए थे, कुछ आल्टर किए गए थे, बहुत सारी चेंजेस इसमें लाई गई थी, इसीलिए इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं। किसको? Forty second constitution amendment act को। तो मेरे दोस्तों इसमें हम हमने सबसे पहले जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में थी वो 10 Fundamental Duties थी, लेकिन अभी जब हम बात करेंगे तो टोटल Fundamental Duties का नंबर कितना है? 11। 11 Fundamental Duties जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अभी मेंशन किया गया है। अब ये जो 10 थी ये ओरिजिनली थी, और 11वीं को कब कब हमने इंट्रोड्यूस किया कॉन्स्टिट्यूशन में, ये क्वेश्चन भी आ सकता है। तो ये बना, ये किया था हमने 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो 2002 में हुआ था, ठीक है, ओके। अब हम देखेंगे कि ये कॉन्स्टिट्यूशन, ये जो Fundamental Duties है, क्या ये इन्फोर्सेबल, क्या ये हर एक सिटीजन के लिए जो हिंदुस्तान में रहेगा या सिर्फ और सिर्फ सिटीजन्स ऑफ इंडिया के लिए है? तो आ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि Fundamental Duties जो है इनको महदूद किया गया है up to the citizens of India only, ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ सिटीजन्स पे लागू हो जाती है। अच्छा, ओके, तो जब भी हम कोई चीज़ कर रहे हैं, यानी कि अगर हम कोई एक्सपेरिमेंट भी करें या कोई चीज़ ला रहे हैं तो उसका कुछ ऑब्जेक्टिव होता है। जैसे मैंने आपको पहले पहले ही बोला, इंट्रोडक्शन में ही बोला था, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे? ये it provides warning against the anti social activities, ये वार्निंग देता है एक किस्म का कि एंटी सोशल एक्टिविटीज़ ना हो किसी भी जगह। दूसरा, reminder of the their duties, their मतलब पीपल, लोगों को अपनी ड्यूटीज़ के लिए रिमाइंड कर देता है, ठीक है, ये इसके ऑब्जेक्टिव्स है। और क्या, to promote discipline and commitment, ठीक है, मान लिया हमने ये कुछ ड्यूटीज़ है। इसका एक लूप होल भी है। जैसे मैंने आपको फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपीज और बाकी सारे इसमें बताया था कि फंडामेंटल राइट्स जो है वो जस्टिशिएबल है, ठीक है, इसी तरीके से डीपीएसपीज जो है वो नॉन जस्टिशिएबल है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा फंडामेंटल जो है वो नॉन एनफोर्सेबल है, ठीक है। अब अब क्या वो क्या मतलब हो गया सर नॉन एनफोर्सेबल? मतलब इसमें जितनी भी ड्यूटीज़ है, 11 ड्यूटीज़ है। सबसे पहले आप look, have a look on these 11 fundamental duties, ये आपकी स्क्रीन पे है। तो ये कुछ Fundamental Duties है, ठीक है, 11 हैं, यानी कि वो डील करते हैं ए टू के, यानी कि ए से लेकर के के तक जितनी भी Fundamental Duties है वो आपको स्क्रीन पर आपको दिख गई है। अब उन ड्यूटीज़ के का एक लूप होल है, क्या यही लूप होल है कि वो एनफोर्सेबल नहीं है। अब कुछ एनफोर्सेबल मतलब क्या हो गया, उनको आप करो तो ठीक है, ना करो तो आपको कोई पनिशमेंट नहीं देनी पड़ेगी। लेकिन यहाँ पर पार्लियामेंट जो है इनको एनफोर्सेबल बना सकता है, इनको एनफोर्सेबल एनैक्ट कर सकता है। जिस तरीके से हम देखेंगे बहुत सारे इसमें Fundamental Duties है जिसके बारे में हम अभी पढ़ेंगे, ठीक है, तो वो एनैक्टमेंट्स के थ्रू उनको एनफोर्स किया गया है, लेकिन वो अथॉरिटी सिर्फ और सिर्फ सॉरी पार्लियामेंट को ही है, ठीक है। ऑल राइट, तो अच्छा, अब ये कुछ ऐसे Fundamental Duties है जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इन्हीं Fundamental Duties पे जो है कुछ एनैक्टमेंट्स हुए हैं, पार्लियामेंट में कुछ लॉज लाए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे, हमने जब Fundamental Duties देखा, आपने अगर अभी आपको याद होगा, एक बार फिर से मैं आपको लिस्ट दिखाता हूँ। इसमें सबसे पहले ऊपर आपको दिखाई दे रहा है abide by the constitution and respect its institutions. Abide by the constitution मतलब कि हमें अडॉप्ट, हमें एक्सेप्ट करना है कॉन्स्टिट्यूशन, हमें कॉन्स्टिट्यूशन संविधान के तहत ही चलना है, ठीक है। स्टेट अगर कोई काम कर रही है, गवर्न कर रही है, तो वो कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चलेगी, आप कॉन्स्टिट्यूशन से खिलाफ नहीं जा सकते हो। और क्या, और हमें रिस्पेक्ट करना है किस चीज़ को, कॉन्स्टिट्यूशन को और उसके इंस्टीट्यूशंस को। उसके इंस्टीट्यूशंस बताइए सर, हमें समझ नहीं आ रहा, बिल्कुल मैं बताऊंगा। जैसे फॉर एग्जांपल नेशनल एंथम हो गया, नेशनल फ्लैग हो गया, आपको उसको रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। ऑल्दो इसके लिए जो है एक, एक एक्ट आ, आ गया है जिसका नाम है article 51 A sub clause A, यानी कि यहां पर आप ऐसे भी लिख सकते हो आर्टिकल 51 ए, ये तो मेन आर्टिकल है और इसका सब क्लॉज ए जो है वो डील करता है किसके साथ, abide by the constitution and respect its institutions. यानी इसमें यह लिखा गया है कि आप जो है इस एक्ट को कब लाया गया है, 1971 में, यानी कि 1971 में इसको लाया गया है। इसमें यह बताया गया है अगर आप जो कॉन्स्टिट्यूशन में सॉरी हमारा नेशनल एंथम है आप नहीं गा सकते हो तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको उसको रिस्पेक्ट करना पड़ेगा, ये आपकी ड्यूटी है। अगर आप नहीं करेंगे तो फिर पता ही है, है ना। तो इसी तरीके से हमारा नेशनल फ्लैग है, अगर आप नेशनल फ्लैग किसी भी तरीके से उसका डिसरेस्पेक्ट कर रहे हो तो आपके खिलाफ जो है वो एक्ट जो है उसमें बताया गया है कि ये आप क्राइम कर रहे हो, ठीक है। तो इसका मतलब कि इस वाले Fundamental Duties को एनैक्ट किया गया है। समझ आ गया ना, किसने किया, पार्लियामेंट ने ही किया। तो ये ध्यान में रखें, article 51 A sub clause A deals with abide by the constitution. इसी तरीके से article 51 A sub clause G की जब हम बात करेंगे तो ये बताता है to protect and improve the natural environment, ठीक है, to protect the natural environment, हमें नेचुरल इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है, उसको प्रिजर्व करना है, वो हमारी Fundamental Duties है, ड्यूटी है। जाहिर सी बात है हमें करना चाहिए, क्योंकि हम जब अगर फॉरेस्ट जल गए या किसी भी तरीके से हमारा इन्वायरमेंट जो है ख़राब हो रहा है तो अल्टीमेटली लाइफ जो है ख़त्म हो जाएगी। इसीलिए Indian Constitution, इंडियन पार्लियामेंट में जो एक्ट लाया गया है उसमें क्या लाया गया है बहुत तरीके से, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बता दूं वाइल्ड लाइफ एक्ट लाया गया है, ठीक है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट।
Wild life protection act ये किसमें है? ये आपके protect and improve improvement of the natural environment natural environment को प्रोटेक्ट करने के लिए और इम्प्रूव करने के लिए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट लाया गया है। वो किसके अंडर? Article 51 A sub clause G ठीक है? और इसी के साथ साथ जब हम देखेंगे फॉरेस्ट रिजर्व एक्ट यानी कि फॉरेस्ट को बचाने के लिए जितने भी कवानीन बनते हैं तो वो इसी Fundamental Duties के अकॉर्डिंग बनते हैं। समझ आ गया? ठीक है। चलिए आगे अब हम देखेंगे आई यानी कि Article 51 A sub clause I क्या करता है? वो बात करता है safeguard public property and to adjure wild यानी कि आपकी जितनी भी पब्लिक प्रॉपर्टी होगी वो आप तोड़ फोड़ उसके साथ ना करो, किसी भी तरीके से आप जो है उसको नुकसान ना पहुंचाओ तो इसके लिए भी पार्लियामेंट ने एनैक्ट किए कर दिया है लॉ कि आप वो नहीं कर सकते हो। साथ ही साथ में हम बात करेंगे कि अगर छः छः साल से लेकर के चौदह साल के उम्र तक जितने भी बच्चे हैं, पेरेंट्स को ये एक ड्यूटी देता है कि आप जो है उनकी एजुकेशन यानी कि उनका जो चाइल्ड केयर है वो आप उनको प्रोवाइड करवा दें और साथ ही साथ में उनकी जो है तालीम प्रोवाइड करवा दे। ये Fundamental Duties में आता है, ठीक है। तो इसके साथ कौन सा आर्टिकल डील करता है? Article 51 A sub clause K. All right, तो ये चीज़ जो है it was all about the fundamental duties. यहाँ पर आपका Fundamental Duties में जितने भी आपके यानी छोटे छोटे चीज़ें भी है वो भी मैंने आपको यहाँ पर याद करवा दिया है। बस इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ यही चीज़ें याद रखनी है जो मैंने आपको बोला है, और ऑब्जेक्टिव डिटो इसी से बन जाते हैं, ठीक है। Thank you.